तो हलो एवरीवन मैं हूँ किरेन एंड वेल्कम बाक तो मैं चैनल और मेरे चैनल का नाम है इनन मॉमान द्यूटी तो आज मैंने सोचा कि मैं रिव्यू करूँ श्रीशी आयरवेदा नीम फेस पैक और तर्मरिक फेस पैक तो इन दोनों की जो कॉस्ट है वो है 65 रूपीज और इसके अंदर जो इंक्रिडियंट्स है वो काफी अच्छे है I'm really impressed with the ingredients तर्मरिक फेस पैक को मैं पहले भी यूज कर चुकी हूँ नीम फेस पैक को मैं पहले भी यूज कर चुकी हूँ पर मुझे आपके सामने इसका जो रिजल्ट है वो दिखाना है तो मैं आपके सामने इस दोनों फेस पैक को हाफ आफ लगाऊंगी और आप खुद मेरे फेस के उपर जो भी रिजल्ट है वो खुद आप देख पाएंगे So guys let's get started So मैंने अपना फेस वाश कर लिया है सबसे पहले ये बहुत important है मैं आपको फटाक से इसकी पाकेजिंग के बारे में बताती हूँ पाकेजिंग काफी नॉर्मल है काफी स्टडी है और आप इजीली इसे कहीं भी क्यारी करके लिखे जा सकते है क्योंठी काफी स्टडी है नो डाउट कि अगर ये लीग हो गया ये हो गया खुझ भी नहीं होगा डोंट वरी सो चलिए मैं पहले फेस पैक लगा लूँ सो जो नीम फेस पैक है वो दिखने में थोड़ा ग्रीन इन कलर है आप देख सकते है और इसकी जो स्मेर है काफी हर्बल काइंड ओफ है तो अभी मैं लगाऊंगी टर्मरिक फेस पैक जिसका कलर है थोड़ा सा मुलतानी मिट्टी जैसा आप देख सकते है इसकी कंसिस्टेंसी काफी अच्छी है दोनों की भी काफी क्रीमी है और इसली आप लगा सकते है तो कंसिस्टेंसी वाइज यह बहुत ही अच्छा फेस पैक है और इस फेस पैक की जो स्मेल है वो काफी हल्दी जैसी आ रही है अच्छी जब तक मेरा यह फेस पैक सूख रहा है तब तक मैं थोड़ा सा नेल पॉलिश रिभूफ कर लेती हूँ अल्मोस्ट दस से पंदरा मिनित मुझे वेट करना होगा तब तक मैं थोड़ा पैंप्रिंग कर लेती हूँ पुद को या थोड़ा बहुत डान्स वाद्यू तो आई यह थोड़ा सा म्यूजिक लगाते है प्रेंग कर लेती है मोब दूब यह थोड़ा सबिस्टरान मेरा यह फेस पाक सूख गया है इसे सूखने में अल्मोस 15 सी बीस इनिट लग गया तो अभी मैं जा के अपना फेस दो के आती हूँ और आप तयार है मेरे ओवराल रिजल्ट के लिए कि इसका क्या एफेक्ट मेरे फेस पे आया है तो कीप ओन वाचीग सो फाइनली मैंने फेस वाश कर लिया है तो फेस ड्राइ करके मैं अपने जो भी व्यूज आपको पताती हूँ सो मैंने फेस ड्राइ कर लिया है मुझे राइट नौ मेरी जो श्कीन है काफी फ्रेश लग रही है जो कि आप कोई भी फेस पैक लगाएंगे तो आपको लगेगा। इसके अलावा मेरी जो skin है काफी soft होगी है वो भी आप किसी भी face pack को लगाएंगे तो भी लगेगा The main thing कि आपकी skin कितनी glow कर रही है या कितनी अच्छी दिख रही है So मुझे बहुत ज़्यादा difference नहीं लगा frankly speaking मेरी skin पर मुझे ऐसा कुछ drastic change ऐसा कुछ नहीं लगा या कोई मेरी जो skin है वो मतलब क्या बुल सकते One tone fairer भी नहीं लग रही है क्योंकि बहुत सारे face pack मैंने ऐसे use किये है जीन को use करने के बाद जो skin है वो one tone fair हो जाती है क्योंकि skin काफी clean and clear हो जाती है इसके अलावा मुझे कोई ऐसा magical result या एक okay kind of result नहीं लगा मतलब okay सी भी down ही लग रहा है मुझे कुछ ऐसा खास नहीं लगा अपने face में इसको लगाने के बाद और इस turmeric face pack को और neem face pack को मैंने आपको बताए कि मैं पहले भी use कर चुकियो तो मैं एक चीज बोल सकती हूँ कि यह जो भी result देता है वो अगर मतलब मेरी skin पे तो आप देख सकते हैं कि इतना कुछ उठके नहीं आ रहा है पर अभी मेरी skin soft है clean and clear है पर यह result सीफ मुझे लगता है 24 घंटे के लिए रहता है उसके बाद मेरी जो skin है as it is हो जाती है मतलब मैंने बहुत सारे face pack ऐसे देखे हैं use किये हैं जिनका result at least 2 days 3 days तक होता है पर इन face pack का वैसा भी नहीं है so overall यह जो face pack है काफी okay है okay से भी down है बत काफी affordable है तो अगर आपको एक बार use करना है तो आप इसे कर सकते हैं मेरे हिसाब से मुझे नहीं लगता कि बहुत ही amazing product है कि मैं आपको suggest करूँ आप अपने मर्जी से इसे use कर सकते हैं मुझे नहीं लगता कि मैं इने suggest करूँ मैंने कोई इसका side effect नहीं देखा बट still I don't feel कि ऐसा कोई magical नहीं है जो मैं आपको recommend करूँ so overall मेरा यह review था on this श्रीशी आयववेदा तर्मरिक face pack and neem face pack I really hope कि आपको अच्छा लोगा होगा अगर आपको अच्छा लगा है तो please hit the like button मेरे चानल को subscribe करिए अगर आप मुझे पहली बार देख रहे है तो और अगर आपको कोई और special video चाहिए तो please let me know below in a comment box so till then bye and take care